सालहा साल की तलाश के बाद जिन्दगी के चमन से छाटे हैं आपको चाहिए तो पेश करूं मेरे दामन में चंद काटे हैं तो शौरा एकराम आपके सामने पेश करेंगे आज का हमारा ये नौजवान नई नसल नौजवान नसल जो 21 सदी 20 में शायरी कर रही है उसके क्या खाब हैं वो समाच को मौाशरे को और वो अपने अपने गिर्दो पेश को और अपने अलाके को वो किस अंदाज में देखती है और गजल जिसके माने हैं कि महबूब से गुफ्तकू करना वो किस अंदाज में बातें करती है ये नौजवान नसल क्या गालिब की तरह उसके अहां भी पसपाई है या इसके बरक्स है तो हमारी आज की नौजवान नसल और नौजवान और यूथ समाच के लिए मौशरे के लिए और अपनी शायरी में किस अंदाज में पेश करता है वो आप आज की इस खुबसूरत नशिस्त में देखेंगे तो आईए बिला किसी ताखीर के आज का नौजवान किस लम्हे में सोचता है कि तुझे अगर तेरी शर्तों पे ही करना है गुबूल ये सहुलत तो मुझे सारा जहां देता है आईए इसी अंदास की शायरी सुनने के लिए हम अपनी फेहरिस्त से मैं चुझे बहुत ही मुख्तसर सी फेहरिस्त है और हमारे पास एक घंटे का वक्त आज के इस मुशायरे के लिए मुख्तस है इस एक घंटे में हमारा आज का ये मुशायरा खत्म होगा तो इस एक घंटे के मुशायरे में हम सबसे पहले आज के इस खुबसूरत आगास के लिए खुबसूरत एक शुरुआत के लिए हमारी फेहरिस्त में खुबसूरत नाम जनाब तरकश प्रदीब साहब का है मैं उनसे दर्खास गुजार हूँ कि सर आप तश्रीफ ले आईए ये हवा के मस्त जोके जो चमन से आ रहे हैं तेरी जुल्फ चूके आते तो कुछ और बात होती और ये फसाने मुहबत बजबाने दीगरा क्या इसे तुम अगर सुनाते तो कुछ और बात होती सुनिए जनाब प्रदीब तरकश एक गजल से कुछ शेर समात फरमाएं कि ये तै हुआ है कोई बहाना नहीं चलेगा ये तै हुआ है कोई बहाना नहीं चलेगा अगर चला तो हमारा रिष्टा नहीं चलेगा ये तै हुआ है कोई बहाना नहीं चलेगा अगर चला तो हमारा रिष्टा नहीं चलेगा नया तरीका उसे मनाने का ढूंडते हैं अब उसके आगे ये रोना धोना नहीं चलेगा शुक्रिया ये तैह हुआ है कोई बहाना नहीं चलेगा अगर चला तो हमारा रिष्टा नहीं चलेगा नया तरीका उसे मनाने का ढूंडते हैं अब उसके आगे ये रोना धोना नहीं चलेगा जो ये मुसाफिर रुके हुए हैं इन्हें बता दो जो ये मुसाफिर रुके हुए हैं इन्हें बता दो इन्हीं को चलना पड़ेगा रस्ता नहीं चलेगा जो ये मुसाफिर रुके हुए हैं इन्हें बता दो इन्हीं को चलना पड़ेगा रस्ता नहीं चलेगा मैं अपने दीवाने पन को काबू में ला रहा था मुझे मुहबत ने टोका ऐसा नहीं चलेगा बहुत खुब भई बहुत खुब अब एक दुनिया उसी को सच मानती है तरकश तुम्हारा कहना था जूटा खिस्सा नहीं चलेगा ये तै हुआ है कोई बहाना नहीं चलेगा अगर चला तो हमारा रिष्टा नहीं चलेगा दो शेर सुन लें कि नहीं रहेगा बदन नहीं रहेगा बदन कुछ भी मैं करूँ चाहे नहीं रहेगा बदन कुछ भी मैं करूँ चाहे बदन भले न रहे मैं रहूं कुछ ऐसा करूं किसी को कान बनाता हूँ तो किसी को आँख किसी को कान बनाता हूं तो किसी को आँख खुदायत मादी अगर हो तो क्यूं कुछ ऐसा करूं एक मतला नहीं कुछ शेर सुन लें गजल से की जहमत उठाना होती उसे और वार की जहमत उठाना होती उसे और वार की सो उसकी एक चोट पे ढहना पड़ा मुझे जहमत उठाना होती उसे और वार की सो उसकी एक चोट पे ढहना पड़ा मुझे दिल की मुहिम को सहल नहीं जान मेरी जान दिल की मुहिम को सहल नहीं जान मेरी जान खुद अपने एतिजाज को सहना पड़ा मुझे फिर से पढ़ देता हूँ मैं दिल की मुहिम को सहल नहीं जान मेरी जान अपने भी एतिजाज को सहना पड़ा मुझे कोशिश मेरी रही है कि उसको खबा करूँ कोशिश कोशिश मेरी रही है कि उसको खबा करूं मिलता है जो भी फूल बरहना पड़ा मुझे बहुत खुब भाई बहुत खुब बहुत खुब अच्छा शुक्रिया भाई कोशिश मेरी रही है कि उसको खबा करूं मिलता है जो भी फूल बरहना पड़ा मुझे फर्दा की फिक्र थी न था माजी ख्याल में ऐसे भी एक हाल में रहना पड़ा मुझे और शेर देखें कि एक उम्र तक चलाए गए खूब हाथ पाऊ एक उम्र तक चलाए गए खूब हाथ पाऊ जब आई मेरी लहर तो बहना पड़ा मुझे और इस तरह सुन रहा था कोई मेरी बात को इस तरह सुन रहा था कोई मेरी बात को कहने की बात और है कहना पड़ा मुझे और दो चार शेर और सुन लें कि किसने पूछा है सबब याद नहीं करने का किसने पूछा है सबब याद नहीं करने का आप तो इतना बताएं हमें भूले कैसे किसने पूछा है सबब याद नहीं करने का आप तो इतना बताएं हमें भूले कैसे मैं बड़ी देर से आईना तके जाता हूँ तुमको भी लोग पसंद आते हैं कैसे कैसे किसने पूछा है सबब याद नहीं करने का आप तो इतना बताएं हमें भूले कैसे मैं बड़ी देर से आईना तके जाता हूँ तुमको भी लोग पसंद आते हैं कैसे कैसे बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रदीप तरकेश साहब खवातीनों हजरात गजल एक ऐसा फन है जिसमें खुस्न औ इश्क भी है और दर्दो तरब भी जहां एक तरफ वसल है तो दूसरी तरफ हिज्र है इन मिली जुली कैफियात का नाम गजल है और इसी अंदाज में शायर हमारे दर्मियान हर उन्वान से और जिन्दगी के और महबत के हर फलसफे को शायरी में पेश करता है कभी शायर कहता है कि ये कयाम कैसा है राह में तेरे जोग इश्क को क्या हुआ अभी चार काटे चुभे नहीं तिरे सब इरादे बदल गएं तो आईए कुछ ऐसी ही शायरी सुनने के लिए हमारी फेहरिस थे जनाब अदनान जिया साहब से मैं दर्खास करता हूँ कि आप तश्रीफ ले आएं और अपनी खुब्सूरत शायरी से हम सब को नवाज़ें बहुत शुक्रिया यही सबब है यह जशने अदब जशने अदब जशने अदब है बहुत शुक्रिया हर दिल में उतर जाए अदब यही सबब है यह जशने अदब जशने अदब जशने अदब है और कुछ मतफर्रक कशार सुन लीजे छोटी बहर में गजल के कुछ शेयर है कि कब जाने लग जाए बुरी कब जाने लग जाए बुरी उसको मेरी अच्छी बात बहुत शुक्रिया कब जाने लग जाए बुरी उसको मेरी अच्छी बात और एक मैं आपसे वादा चाहता हूं कल के लिए कि कल का वादा पक्का है क्ल का वादा पक्का है कल आओगे पक्की बात बहुत शुक्रिया कल का वादा पक्का है कल आओगे पक्की बात बहुत शुक्रिया और जो आज हालात हाजरा पर एक शेर इसी में कि आग लगाई ख़बरों ने आग लगाई खबरों ने वैसे थी छोटी सी बात रहा है ह। बहुत शुक्रिया और कुछ अचे जार सुनने ए हज़़का मतला पेश खिद्मत कि बौज गम का यूं उठाना चाहिए बौज गम का यूं उठाना चाहिए जिन्दगी भर मस्कूराना चाहिए बोज़ गम का यूँ उठाना चाहिए जिन्दगी भर मस्कूराना चाहिए मीर के लहजे में हो फिर शाइरी पिर से गालिब का जमाना चाहिए मीर के लहजे में हो फिर शायरी फिर से गालिब का जमाना चाहिए और उसकी फितरत बेवफाई है अगर उसको फिर क्यों आजमाना चाहिए उसकी फितरत बेवफाई है अगर उसको फिर क्यों आजमाना चाहिए तरके उल्फत कर तो लूम मैं भी मगर तरके उल्फत कर तो लूम मैं भी मगर तरके उल्फत को बहाना चाहिए वाँ वाँ शुक्रिया तरके उल्फत कर तो लूम मैं भी मगर तरके उल्फत को बहाना चाहिए और सूखे पेड़ों को गिरा तो दो मगर सूखे पेड़ों को गिरा तो दो मगर ताइरों को आशियाना चाहिए और दोस्तों को आजबाते हैं सभी खुद को भी आजबाना चाहिए और इजाज़त अगर हो तो एक गज़त का और कुछ शर्त इर्शादे आली परान भाई मेरे बड़े भाईया मौझूद है हमारे पिछले साल दो लोग हमसे बिठ रहे हैं दिल्ली के शेशांग शर्मबाज और चोहान सहाब उनके लिए एक मतला कहने की कोशिश की थी कि कौन कहता है कि मर जाते है कौन कहता है कि कौन कहता है कि मर जाते है लोग जहनों पर उतर जाते है तो हमारे जहनों पर जिन्दा है कि लोग कहते है कि मर जाते है लोग जहनों पर जाते है और राद भर खाब चुना करता हूँ राद भर खाब चुना करता हूँ दिन में सब खाब बिखर जाते हैं और जिनकी मन्जिल नहीं होती कोई जिनकी मन्जिल नहीं होती कोई जाने वो लोग किधर जाते हैं जिनकी मन्जिल नहीं होती कोई जाने वो लोग किधर जाते हैं और साथ में अजमे जवा है जिनके साथ में अजमे जवा हैं जिनके काम मुश्किल भी वो कर जाते हैं बहुत उम्दा बाई साथ में अजमे जवा हैं जिनके काम मुश्किल भी वो कर जाते हैं और जानते ये हैं के मकतल है उधर जानते ये हैं के मकतल है उधर दिल की सुनते हैं मगर जाते हैं जानते ये है कि मक्तल है उधर दिल की सुनते हैं मगर जाते हैं कुछ तो डरते नहीं अल्ला से भी कुछ तो डरते नहीं अल्ला से भी हम तो ये सोच के डर जाते हैं बहुत शुक्रिया बहुत खुब बहुत खुब जनाब अदिनान जिया साहब अच्छी शायरी से आपने हम सब को नवाजा खवतीनों हज़रात आज शायरी एक इसमी सदी इस्वी में नए तजरुबात में दाखिल हो रही है नए उन्वान नए मजामीन नए इहसासात नए ख्यालात आज का नौजमान शायर पेश कर रहा है नए ख्यालात और तजरुबात का जब सवाल उठता है तो हमारी फेहरिस से एक शायर अमन अक्षर के नाम से हम जानते हैं मैं आवाज दे रहा हूं कि इस दोरे बे जुनू की कहानी कोई लिखो इस दोरे बे जुनू की कहानी कोई लिखो जिस्मों को बर्फ, खून को पानी कोई लिखो आईए सुनते हैं जनाबे अमन अक्षर को आप सभी को नमस्कार मैं और अंकित काव्यांश हिंदी की तरफ से दो लोग यहाँ पर आज है हिंदी गीतों के माध्यम से अपनी बाते कहते हैं सबसे पहले तो जशने अदब का इसलिए भी धन्यवाद कि हिंदी उर्दू दोनों के लिए वो काम करते हैं और इतने बड़े आयोजन में हम जैसे नए हिंदी के लोगों को बिलाया है मैं चार पंक्तियों से अपनी बात शुरू करता हूँ फिर एक गीत सुना कर सीमित समय है उसमें अपनी बात कहता हूँ सुनिएगा हम जितने भी नौजवान लोग यहां बैठे हैं उनके परीशे में पढ़ना चाहता हूँ अपनी तरह से पढ़ना चाहता हूँ सुनिएगा कि तोड़कर कोई मानक नहीं आए हैं तोड़कर कोई मानक नहीं आए हैं अपने हिस्से कठानक नहीं आए हैं जिन्दगी ने मुसलसल पुकारा हमें आपने ही मुसलसल पुकारा हमें हम यहां तक अचानक नहीं आये हैं चार पुंतियां और पढ़ता हूँ सुनिएगा कि ये समय इक अनूठा क्या विड़म बना है जीवन की सुनिएगा कि ये समय एक अनूठा उपन्यास है ये समय एक अनूठा उपन्यास है जिसमें अपना भी होना अनायास है कि प्यास का ये सफर है बड़ी दूर काहा जब की घर तो नदी के बहुत पास है कि तुम न थे मन के सारे मनन व्यल्थ थे तुम न थे मन के सारे मनन व्यल्थ थे तुम को देखा नहीं था नयन व्यल्थ थे कि तुम बिना जिन्दगी के सभी आकलन थे महद आकलन आकलन व्यल्थ थे चुँकि समय कम है इसलिए मैं सीरे एक गीत से जोड़ता हूँ और मैं थोड़ा बहुत कभी समय लोनों से जोड़ा हूँ इसलिए हम लोग बहुत गलत चीजे भी करते हैं लेकिन इस मंज की करीमा के हिसाब से एक गीत पढ़ना चाता हूँ इरशाद इरशाद। और बिना केसी भूमी का केई वो गीत है सुनिएगा नहीं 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 आप मैं बहुत वैसे ही डरावगा था यहाँ यहां में सुनिएगा क्या सुनाते हैं, फिर क्या सुनाते हैं, तुमको पूरी दासता, फिर क्या सुनाते हैं, तुमसे दो आसु नहीं संभले हमारे, तुमको पूरी दासता, फिर क्या सुनाते हैं, तुमसे दो आसु नहीं संभले हमारे, तुमको पूरी दासता, फिर क्या सुनाते हैं, बहुत उ पुर चुंआ May- मिए लितक हरजाने स्वर को आशा कर लिया है हमने अपना तन तमाशा कर लिया है हर गजाने स्वर को आशा कर लिया है हमने अपना तन तमाशा कर लिया है जब हमारे साथ थे भै भीत थे तुम हूँ सो तुम्हारे भै को भाशा कर लिया है है जब हमारे भै को भाशा कर लिया है राम अपनी राम अपनी जान की से युद्ध हारे है हम भी तुम से ये लडाई हार जाते है जब हमारे भाई तुम को पूरी दासता फिर क्या सुनाते है क्या सुनाते ये बन सुनिएगा जिनको बिना किसी महनत के प्रेम मिल जाता है उनके लिए पढ़ना चाहता हूँ एक कोई थोड़ी नई बात कहने की कोशिश किये सुनिएगा यू थके भटके चरण देखे नहीं थे यू थके भटके चरण देखे नहीं थे प्रेम तो पाया जतन देखे नहीं थे प्रेम तो पाया जतन देखे नहीं थे के हमने उनका दुख कथाओं में सुना था हमने दुखियारे हिरन देखे नहीं थे हमने दुखियारे हिरन देखे नहीं थे हम सहज ही हो गए एक दिन तुम्हारे है फिर तुम्हें अपनी विवश्चता क्या बताते है तुमको पूरी दासता फिर क्या सुनाते है यह बत सुनिएगा मेरा लिखा सबसे भावनात्मक बंदों में सी एक है सुनिएगा कि हम से हर चेहरा भूलाया जा चुका था हम से हर चेहरा भूलाया जा चुका था रोशनी बढ़ते ही साया जा चुका था हम से हर चेहरा भूलाया जा चुका था रोशनी बढ़ते ही साया जा चुका था जब तलक तुम तक हमारी बात पहुची ही प्रार्थना का शव जलाया जा चुका था प्रार्थनाता शव जलाया जा चुका था के जग बनाएगा जहां मंदिर हमारे है हम तुमारे साथ अपना दर बनाते हैं तुरी तासतां पिर क्या सुना दे किस दीत का और मेरे कामेश्वाट का अंजिम्मन सुनिएगा प्रेव जी क्या बिड़ना है सुनिएगा अंजिम्मन है मेरे जीत का शुनिएगा के बस जरा सी बात थी कहना कखन था हाँ वो बस नरा सी बात थी कहना कखन था आंशों से घावगा भरना कखन था के जिस हवा ने हर दिया जिन्दा रखा था उस हवा मेरी लिए रखना कखन था के हम स्वयं जी पाए ना अपने सहारे क्या तुम्हे अपने सहारे छोड़ पाते हो तुमको बहुत बद्दा खवतिन उद्दा यही शायरी का भूस यही शायरी अजालू कि आप उससे चुड़े रहते हैं शायरी जब शायर अपनी शायर में कलाम पेश करता है तो एक तरफ जब कभी वो अपने महभूब के तसकिरे करता है तो एक तरफ जो जबीर और आसमान की एक कलामे मिला देता है कभी शायरी यह कहता है कि सूरत तेरी में यार एक कमाल आप बना कर दानिस्ता मुसविर में कलब दोगो दिया है लेकि यही शायर है जब महभूब से नाराज होता है तो यह कहता है कि यह किस मकाम पे सूची तुझे बिछड़ने ही कहीं दिन समरने वाले थे और यही शायर जब हिजर उपाता है अपने महभूब से तो फिर उसे यह कहता है कि होसला तुझ में न था मुझसे जुदा होने का होसला तुझ में न था मुझसे जुदा होने का वरना काजल तेरी आँखों का न फैला होता और यही शायर जब समाच पर और मुआशरे पर तंस करता है तो यह कहता है कि खुदा मेहफोज रखे आपको तीनों बलाओं से आईए इसी तरह कि खुपसूर शायरी को हम और आगे बढ़ाएं और हम अपनी फेहरिस्त से जनाब मध्यम सक्सीना को आवाज दे कि आईए खुब्सूरे शायरी से आप समझे सूँ बहुत शुक्रिया सर। मैं तो ये ताज्यूब कर रहा हूँ इनको कैसे पता लगा कि मैंने वकलत भी की है सबसे पहले तो जशने अदब का बहुत बहुत शुक्रिया जो अमन की इस्तिती है आलोग बिया साइद बिया मेरी भी वही इस्तिती है मैं भी उसी परपाटी से आया हूँ लेकिन अमन और मेरे में अंतर सिर्फ इतना है कि आमन थोड़ा सीधा है मैं भाईया जानते हैं मैं ज़रा कभी संब्लेनों के मन्चुपे उपत्र भी जादा हूँ तो मुझे नहीं मालूम वही इस्तितिया है थोड़ा सा घबरा रहूं कुछ एक एहसास है बाकी मुझे जादा कुछ नहीं आता कोशिश करता हूँ आप तक पहुचने की कि ऐसा भी नहीं है के हवा दे नहीं सकता ऐसा भी नहीं है के हवा दे नहीं सकता लेकिन मैं चरागों को दगा दे नहीं सकता ऐसा भी नहीं है कि हवा दे नहीं सकता लेकिन मैं चरागों को दगा दे नहीं सकता वो रूबरू हुआ भी तो मैदाने जंग में मैं चाह कर भी उसको दूआ दे नहीं सकता बहुत खोब भाई, बहुत खोब वो रूबरू हुआ भी तो मैदाने जंग में मैं चाहा कर भी अब इनन्दन का स्वागत कीजिए मैं चाहा कर भी उसको दूआ दे नहीं सकता है दिल की अदालत का गुनहगार वो लेकिन है दिल की अदालत का गुनहगार वो लेकिन मुनसिफ मिला हुआ है सजा दे नहीं सकता मुंसिर मिला हुआ है, सजा दे नहीं सकता. शेर सुनियगा कि दिले बीमार को चारागरी अच्छी नहीं लगती. मा के पीरों में जननत होती है, पेदाजी के पेरों में जूता. ये बात हमको ग्रेजुशन के बाद समज में आईए. दिले बीमार को दिले बीमार को चारागरी अच्छी नहीं लगती इसे तो कोई अच्छी बात भी अच्छी नहीं लगती दिले बीमार को चारागरी अच्छी नहीं लगती इसे तो कोई अच्छी बात भी अच्छी नहीं लगती भाया शेर सुनेगा कि और दुआएं दीजेगा कि दिले बिमार को चारागरी अच्छी नहीं लगती, इसे तो कोई अच्छी बात भी अच्छी नहीं लगती, तुम्हारे साथ इतना खुबसूरत वक्त गुजरा है, तुम्हारे बाद हाथों में घड़ी अच्छी नहीं लगती, बहुत खुब भा बताओ क्या परेशानी है मेरे साथ ये सुगून है मेरी वली नहीं है बताओ क्या परेशानी है दिले बीमार को चारागरी अच्छी नहीं लगती इसे तो कोई अच्छी बात भी अच्छी नहीं लगती बताओ क्या परेशानी है मुझसे जूट मत बोलो किसी को बेवजा तो शायरी अच्छी नहीं लगती बताओ क्या परेशानी है मुझसे जूट मत बोलो किसी को बेवजा तो शायरी अच्छी नहीं लगती शेर देखेगा कि तुम्हें तो सिर्फ बहाने बनाने पड़ते हैं तुम्हें तो सिर्फ बहाने बनाने पड़ते हैं, मुझे तो हिजर के किस्से सुनाने पड़ते हैं, जबां के बाद जब आँखे भी नहीं पड़ता वो मुझे फिर दाओं पर आसू लगाने पड़ते हैं, जबां के बाद जब आँखे भी नहीं पड़ता वो एक गजल के दो तीन शेर उसके बाद एक मेरे मन की चार बंक्तिया हैं वो पढ़कर अपनी जगह लूँगा खिरशाद शेर ये है कि अगर कभी मसला बना तो महज यही मसला बनेगा इस दुनिया में अगर कही कोई दिक्कत आई तो सिर्फ यही मसला बनेगा अगर कभी बना तो महज यही मसला बनेगा बदन तो दुनिया बना ही लेगी दिलों के इवस में क्या बनेगा आहाँ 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 बहुत खोब बहुत खोब बहुत खोब शेर साहे पहुचा नहीं अब फिर कोशिश करता हूँ देखेगा कि अगर कभी मसला बना तो महज यही मसला बनेगा बदन तो दुनिया बना ही लेगी दिलों के एवज में क्या बनेगा तुम्ही ने दुनिया बनाई है ना तुम्ही ने दुनिया बनाई है ना तुम्ही ने दुनिया बनाई है ना नौजवान दोस्तों के लिए शेयर कि तुम्हारे दिल से अब शायद खुल के दात आएगी अगर कभी मसला बना तो महज यही मसला बनेगा तुम्हारे दिल से हमारी खातिर अगर कहो तो मैं बात कर लूँ कि बात करने से बात होगी तभी तो कुछ मामला बनेगा क्या बात है क्या बात है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया तभी तो कुछ मामला बनेगा चार पंक्तियां मैं हिंदी की परपाटी से आता हूँ कभी लिखवा दी गई थी मुझे भाया बस कुछ चीजें आमद होती है तो मैं बहुत शुक्रिया हूँ सर कहते हैं बहुत अच्छी बात कि अगर कोई अच्छा काम आपके दोरा हो रहा है महबत से बड़ी चीज कोई नहीं है दुनिया में भगवान चिरी कृष्ण जब गोकुल छोड़कर मतुरा जा रहे थे तो सब लोग बड़ा परेशान हो गए कि अब हम उस शक्स के बिना कैसे जिएंगे जिसको हमने बच्पन से रासली राएं करते हुए देखा तो वहाँ पर एक बड़े ज्यानी पुरुष्ट थे उधो उनको अपने ज्यान पर बहुत एहंकार था तो वो आकर कृष्ण से कहते हैं कृष्ण तुम जाओ जाओ मैं इनको समझा दूँगा तो कृष्ण बस मुस्कुराते हैं उसकी भगवान श्री कृष्ण की मुस्कुराहट से मैंने ये कोशिश की कि वो अपनी मुस्कुराहट से क्या पूछना चाह रहे होंगे उधों से तो चार पंक्तियों के माद्यम से रखता हूँ देखेगा के यमुनातत को वनशीवट को मन के हट को समझाओगे कैसे मन के हट को समझाओगे कैसे राधा के नैनों के नीर को मीरा की पीर को धीर धराओगे कैसे सबने मुझसे कहा भी भाईया की राधा और मीरा दो अलग-अलग युक की बाते हैं लेकिन मैं यहां दो व्यक्तियों की बीच में समबाद इस्ताफित करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं बलकि ज्ञान और फ्रेम के बीच में मैंने थोड़ी सी एक रेखा खीशने की कोशिश की है यमुना तट को वन शीवत को मन के हट को समझाओगे कैसे मन के हट को समझाओगे कैसे राधा के नेनों के नीर को मीरा की पीर को धीर धराओगे कैसे कानहा के नाम का प्रेम पियुश पिया है जिया है यहाँ सबने उधो ये तो बता दो के प्रेम के रंग पे ग्यान का रंग चड़ाओगे बहुत हो बहुत हो सवाल हक्का उठा रहा हूँ मैं कितनी हिम्मद जुटा रहा हूँ मैं सबसे पहले भटक गया था सो सबको रस्ता दिखा रहा हूँ शेर सुनेगा कि जो बैया आदेश कर रहे हैं मैं फिर से पढ़ने के यमुना तट को वन शीवट को मन के हठ को समझाओगे कैसे मन के हठ को समझाओगे कैसे राधा के नैनों के नीर को मीरा की पीर को धीर धराओगे कैसे कानहा के नाम का प्रेम प्यूश पिया है जिया है यहां सबने उधो ये तो बता दो के प्रेम के रंग पे ज्यान का रंग चड़ाओगे कैसे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत शुक्री है आईए हम इस मुशायरे को और आगे बढ़ाएं हमको तो गर्दिशे हालात पे रोना आया हमको तो गर्दिशे हालात पे रोना आया रोने वाले तुझे किस बात पे रोना आया सेफ ये दिन तो कयामत की तरह गुजरा है जाने क्या बात थी हर बात पे रोना आया आईए इस शायरी की खुबसूरत एहसास को हम और आगे बढ़ाएं और अपनी फहरिस्त से एक खुबसूरत नाम जनाब नदी महमद काविश साहब का है मैं आप से दरखास गुजार हूँ कि सर आईए और अपनी खुबसूरत शायरी से हम सब को नमाज़ें कुछ मुतफरिक अशायर से अपनी बात शुरू करता हूँ कि तुम्हारे लंस ने इतना किया निहाल मुझे मैं अपने जिस्म से बाहर निकल के बैठ गया तुम्हारे लंस ने तुम्हारे लंस ने इतना किया निहाल मुझे मैं अपने जिस्म से बाहर निकल के बैठ गया खलिश की सलवटें गिनने के बाद राद गए सुकू उतार के टांगा किवाड पर हमने खलिश की सलवटें गिनने के बाद राद गए सुकू उतार के टांगा किवाड पर हमने मुझको चादर उड़ा के खाबों की मुझको चादर उड़ा के खाबों की नींद कोने में जाके बैठ गई मुझको चादर उड़ा के खाबों की नींद कोने में जाके बैठ गई हादिसों अब तुम्हें आजाद नहीं करना है हादिसों अब तुम्हें आजाद नहीं करना है जिन्दगी तुझको इन्फराद नहीं करना है अपके ये सोच के नोचेंगे बदन अपना हम याद रखना है तुझे याद नहीं करना है बहुत हो बाई बहुत हो बहुत बहुत शुक्रिया अपके ये सोच के नोचेंगे बदन अपना हम अब के ये सोच के नोचेंगे बदन अपना हम याद रखना है तुझे याद नहीं करना है मसर्रतों के खजाने जो पास लगने लगे मसर्रतों के खजाने जो पास लगने लगे हमारे खास शनासा उदास लगने लगे मैं उस मकाम पे पहुचा हूँ राह उल्फत में मैं उस मकाम पे पहुचा हूँ राह उल्फत में तुम्हारे हाथ के पत्थर कपास लगने लगे बहुत अंदा भाई मैं उस मकाम पे पहुचा हूँ राह उल्फत में तुम्हारे हाथ के पत्थर कपास लगने लगे मेरी वीरानी दुनिया में अब जाकर उफ्ताद खुले मेरी वीरानी दुनिया में अब जाकर उफ्ताद खुले धीरे धीरे हौले हौले जैसे एक हमजाद खुले धीरे धीरे हौले हौले जैसे एक हमजाद खुले बारिश तितली चंदा तारे जरने बुलबुल खाब घटा बारिश तितली चंदा तारे जरने बुलबुल खाब घटा किसके कहने पर फिरते हैं ये सारे जल्लाद खुले इश्क है फकत जिसमें जुस्तुजू इजाफी है इश्क है फकत जिसमें जुस्तुजू इजाफी है पेरहन की गेशू की लब की बुल इजाफी है आलोग बाई share देखेगा गुफ्तुगू सतुने इश्क गुफ्तुगू असासे इश्क और विसाले शब में ही गुफ्तुगू इजाफी है गुफटगू सतून इश्ग गुफटगू असास इश्ग और विसाल शब में ही गुफटगू इजाफी है ये जमाल जावजा ये कमाल सन्नाई ये जमाल जावजा ये कमाल सन्नाई तू नहीं तो नजारा चार सू इजाफी है तू नहीं तो नजारा चार सू इजाफी है एक गजल के दो तिन शेयर पढ़के फिर में जाज़ चाहूंगा कि वफूरे शौक में खोली जो मुठियां मैंने वफूरे शौक में खोली जो मुठियां मैंने बैतबार उड़ा दी हैं तितलियां मैंने बैतबार बैतबार उड़ा दी हैं तितलियां मैंने बताए मुझ को तिरी याद आने वाली है बिठा के रखी है पहरे पेछ़किया मैंने बताएं मुझको तिरी याद आने वाली है बिठा के रखी हैं पहरे पहिचकियां मैंने तौसी शेर देखना कि तमाम कमरे में बिखरी पड़ी थी मेरे ये तमाम कमरे में बिखरी पड़ी थी मेरे ये अभी उठाई हैं यादों की किर्चियां मैंने अभी उठाई है यादों की किर्चियां मैंने ये तेरा इश्क है सयाद सच्य है वरना ये तेरा इश्क है सयाद सच्य है वरना परों से काट दी कितनी ही तीलिया मैंने और शेराखर यूँ है कि तिरे वजूद की शिद्दत ने घेर रखा है तिरे वजूद की तिरे वजूद की शिद्दत ने घेर रखा है अभी मनाई है तिरी फुरकत अभी कहा मैंने बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया जनाब नदीम अहमद काविश साहब एक खुबसूरत अच्छी और सच्छी शायरिया आपने समाद की हमारे दर्मयान जनाब खुशपील सिंग शाद साहब इस मुशायरे में तश्रीफ लाए सराब का इस्तिक्बाल बहुत बहुत इस्तिक्बाल यही शायरी है यही अर्दू जबान की खुबसूरती है कि यह आपको जोड़े रखती है जनाब खुशपील सिंग का एक बहुत ही मशहूर मकूला है कि आप अगर उर्दू जबान सीखना चाहते है तो इश्क कर लीजिए और अगर इश्क करना चाहते है तो उर्दू जबान सीखना चाहते है यही उर्दू का हुसन है और यही उर्दू की दिलावेजी है आईए हम अपनी शायरी में और आगे बढ़ें हमसे तहजीब का दामन नहीं छोड़ा जाता हमसे तहजीब का दामन नहीं छोड़ा जाता दश्ट वह्षत में भी आदाब लिये फिरते हैं आईए इसी सिलसले की कड़ी को हम आगे बढ़ाएं और अपने फेहरिस से एक खुबसूरत नाम जो हिंदी जबान में गीतों और नजमों के हवाले से अंकित कावेंट से मैं दर्खास गुजार हूँ कि वो तश्रीफ लाएं और अपनी शायरी से हम सबको नमाजे हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का तुम क्या जानों कैसे बहकर आए हैं तुम क्या जानों कैसे बहकर आए हैं हम मिटी थे पानी सह कर आए हैं तुम क्या जानों कैसे बहकर आए हैं जिद करता था मुझमें रह जाओ, जबकि दर्या मुझमें रहकर आए हैं, चार पंक्तिया बढ़ता हूँ कि, जबकि दर्या मुझमें रहकर आए हैं, चार पंक्तिया बढ़ता हूँ कि, कोई चहरा जिंदगी बर साथ दे, तो किसी से एक तरफा प्यार करके देख लो, तो किसी से एक तरफा प्यार करके देख लो कि खाईसों का यह समंदर पार करके देख लो उम्र भर के वास्ते अंधियार करके देख लो और चाहते हो कोई चेहरा जिंदगी भर साथ दे तो किसी से एक तरफा प्यार करके देख लो कभी तो पार जाना चाहते हैं, कभी तो पार जाना चाहते हैं, कभी दरिया सुखाना चाहते हैं, और महबत वो अंधेरी रात जिसमें दिये आंसु बहाना चाहते हैं, और हमी ने रोक रखा है नहीं तो सितारे पास आना चाहते हैं, गिसक्ती ख्वाई से बिखरा हुआ सपना बताता है, क्या बाद है? कुछ जरूरी खुष्भूएं कालर दबोचे ही रही, कुछ जरूरी खुष्भूएं कालर दबोचे ही रही, सौक की तितली ननिकली जेप की तुरपाई से, और हम हमारी धूल पर चढ़कर उचकते ही रहे, किन्तु बाहर आन अपाए कर्ज की गहराई से, थकाहारा हमारा शाम का हुलिया बताता है, हमें बाजार ने बंधक बनाया गए, सुबह थकाहारा हमारा शाम का हुलिया बताता है, हमें बाजार ने बंधक बनाया गए, सुबह सूजे नयन भीगा हुआ तकिया बताता है, हमें बाजार ने बंधक बनाया है, सुबह सूजे नयन भीगा हुआ तकिया बताता है, दिखा नहीं मेले में मुझको बहुत समय तक जिसके पास ठहर जाओं मैं रंग बिरंगे द्रिश चतुर्दिक पाउं पसारे मुझको बाहों में भर लेने को इच्छुक थे कला अगर होती तो सुविधाओं के ठाठ बाठ मेरे सम्मुक थे कि मूल ने गिरा सकने की कला अगर होती तो सुविधाओं के ठाठ बाठ मेरे सम्मुक थे तोल मूल में माहिर व्यापारी थे सारे सोचा खाली हाथ लिये ही घर जाओं मैं कि राम कथा का मंचन करती हुई मंडली, दूर गोल बंदी करने में जुटा मदारी, मुझे आगमन से लेकर प्रस्थान मिंदु तक, जन्म से लेकर मित्यु तक समझ सकते हैं, कि मुझे आगमन से लेकर प्रस्थान मिंदु तक, या तो अभिने दिखा दिखी या फिर लाचा कर्तब जादू खेल तमाशा देख लिया सब, कर्तब जादू खेल तमाशा देख लिया सब, खड़ा भीड में उल्जन लिये किधर जाओं मैं, और अंतिम बन पढ़ता हूं, कि जाते जाते सोचा चलो पूछ लेता हूं, सायद कोई हो जो उससे मिलकर आया, जाते जाते सोचा चलो पूछ लेता हूं, सायद कोई हो जो उससे मिलकर आया, चका चौन में डूबा हुआ, एक भी मानुस अक्षय आकरशन का पता नहीं दे पाया, अपनी पूजी भर का जूब चुका हूं जूबा, अपनी पूजी भर का जूब चुका हूं जूबा, उब गया हूं, मन कर रहा, उतर जाओं में. बहुत शुक्रिया, जनाब अंकित काविश, हजरात, शायरी की खूबी और किसी भी जबान के शायरी की खूबी ये है, कि शायर कलाम पेश करता है और सुनने वाले ये महसूस करते हैं कि ये उसके दिल की आवाज है ये उसके दिल की कहानी है ये उसके साथ गुजरी हुई दास्तान है यही शायरी का हुस्न है और यही शायरी का जादू है हम तो फसाना कहके अपने दिल का बोज उतार चले हम तो फसान न कहके अपने दिल का बोज उतार चले तुम जो कहोगे अपने दिल से कैसा वो अफसाना होगा आईए सुनते हैं जनाबे पुशेमित्र उपाध्याय से उनके अफसाने कैसे हैं इस्तिक्बाल कीजिए आपकी उपस्तिती को प्रणाम करता हूँ सबसे पहले वो रचना आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ जो काफी आपके दौरा सराई गई पूरे इंटरनेट पे सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठालो, अब गोविंद ना आएंगे सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठालो, अब गोविंद ना आएंगे छोडो महंदी, खड़क समालो, खुद ही अपना चीर बचालो द्यूत बिछाए बैठे शकुनी, सब मस्तक बिक जाएंगे सुनो द्रौपदी, शस्त्र उठालो, अब गोविंद ना आएंगे माईने ये हैं कि ईश्वर भी उनी की मदद करता है जो अपनी मदद करते है कल तक था बस अंधा राजा अब गुंगा बहरा भी है होट सिल्दिये हैं लोगों के कानों पर पहरा भी है तुम ही कहो ये अश्रु तुम्हारे किसको क्या समझाएंगे सुनो द्रौपदी शस्त्रो ठालो अब गोविंद ना आएंगे कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए अखबारों से कैसी रक्षा मांग रही हो दूशा शंदरवारों से सुयम जो लज्जा हीन पड़े हैं वे क्या लाज बचाएंगे सुनो द्रौपदी शस्त्रो ठालो अब गोविंद ना आएंगे बहुत हो बहुत हो तुम स्रश्टा पालन करता तुम हुई शार्दा विश्नु प्रिया अब बनो भवानी भी है मानी मान तभी बच पाएंगे सुनो द्रौपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद ना आएंगे एक और बंदा इसका के धर्ती बनकर पाले परवत और सागर को गोद लिया जग को अमरत दिया सदाही स्वयम गरल का भोग किया अब करो प्रले संधान है वसुधा बंध तभी खुल पाएंगे सुनो द्रौपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद ना आएंगे वाँ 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 बहुत खुद भाई बहुत खुद भाई बहुत खुद एक छोटी सी नजम पेश करता हूँ आप मेंसे कई फ्रेंड जोन हुए होंगे तो फ्रेंड जोन लोगों के लिए एक नजम है के अब हम दोस्त हैं सिर्फ दोस्त अब हम दोस्त हैं सिर्फ दोस्त अब इश्ख हम किया नहीं करते अब हम दोस्त हैं सिर्फ दोस्त, अब इश्क हम किया नहीं करते, अब हम करते हैं सिर्फ जरूरी बाते, अब हम करते हैं सिर्फ जरूरी बाते, अब खामोशियों को पढ़ा नहीं करते, अब हसते हैं हम मजाकिया किस्सों पर, अब बेवज़ मुस्कुराया नहीं करते, अब हम दोस्थ हैं सिर्फ दोस्त, अब इश्क हम किया नहीं करते अब हम मिल जाते हैं राहों में इत्फाकन, अब मिलने के लिए तरसा नहीं करते अब एक दूसरे को हम याद नहीं आते अब एक दूसरे को हम याद नहीं आते अब एक दूसरे को हम भूला नहीं करते अब हम दोस्त हैं सिर्फ दोस्त अब इस हम किया नहीं करते एक और नजम पेश करता हूं हम सब हमें से ज़्यादा तर लोग बाहर से आई हुए हैं और अब दिल्ली के हो चुके हैं तो दिल्ली वालों के लिए है इर्शाद खत्म हुए सब काम अब दिल्ली में रहते हैं अपने शेहर से नाकाम अब दिल्ली में रहते हैं अपने शेहर से नाकाम अब दिल्ली में रहते हैं जल जलाए आम थे जो हां के सरहंगाम थे जो जल जलाए आम थे जो हां के सरहंगाम थे जो वो कहीं गमनाम अब दिल्ली में रहते हैं वो कहीं गमनाम अब दिल्ली में रहते हैं तेरे जल्वों की कशिश तेरे जल्वों की कशिश वो मेरे जजबों के सजर तेरे जल्वों की कशिश वो मेरे जजबों के सजर वो सब किस्से तमाम अब दिल्ली में रहते हैं अब वफाओ बेवफापे करियो ना हर्गिज सवाल आपके इल्जाम सब दिल्ली में रहते हैं उन ख्यालों से ये कहना अब सताएं गेर को उन ख्यालों से ये कहना अब सताएं गेर को गए वो जिगर बदनाम अब दिल्ली में रहते हैं जो कहीं के भी नहीं रहते ऐ जाने जां कहते हैं वो बे नाम अब दिल्ली में रहते हैं कहते हैं वो बे नाम अब दिल्ली में रहते हैं शुक्रिया बहुत शुक्रिया अब मुशायरे में बिल्कल अखीर बरहले में सिर्फ दो शौरा और हमारे दरपास हैं मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था हमने तो एक बात की उसने कमाल कर दिया ये शायरी जिस पे मुतफर्रिक अनामीन और मुतफर्रिक उन्वान से आपने शायरी सुनी शायरी दर असल आसान नहीं होती ये दुनिया की वाहिद ऐसी शेय है और ऐसी चीज है जो दुनिया की कोई यूनिवर्स्टिस सिखा नहीं सकती होता यह है कि जब दिल और जहन और दिमाख के जब जब जखम जलने लगते हैं तो धुएं की एक पतली सी लकीर जहन के सतह पर चिपक जाती है वहां से शायर उस सियाही से रोशनाई बनाता है और उस रोशनाई से एक हर्फ बनता है उसे एक हर्फ से एक लफ्स और फिर एक मिस्रा बनता है और फिर ये मिस्रे आपको शायरी के शक्ल में हम महसूस करते हैं, सुनते हैं तो ये शायरी आसान नहीं होती जिस अशुरा के कलाम आपने सुने आईए शायरी के इसी सफर को हम आगे बढ़ाएं और जनाब मह्युद्दीन वारिस सहब से दर्खास करें कि वो आप तश्रीफ लाएं और अपने कलाम से मैं उमान मस्खस से आया हूँ मैंने जो एहसास महसूस किया है हिजरत का चंद शायर मैं आपकी नजर करता हूँ कि तुम्हारी उम्र की हम तो दोआ दिन रात करते हैं तुम्हारी उम्र की हम तो दोआ दिन रात करते हैं कहा है माने के घर आना हम कुछ बात करते हैं तुम्हारी उम्र की हम तो दोआ दिन रात करते हैं कहा है माने के घर आना हम कुछ बात करते हैं और ये शेयर जिसके लिए मैंने ये मतला हाजिर किया है, भला आप छोड़कर घर कौन जाता है कहीं आरो, मगर मजबूर हिजरत के लिए हालाथ करते हैं, उसी सिलसिले का एक शेयर और के, कोई तो थाम लेता मेरा दामन वक्त रुखसत को, कोई तो थाम लेता मेरा दामन वक्त रुखसत को, कोई तो थाम लेता मेरा दामन वक्त रुखसत को, हमेशा खुद से हम ऐसे सवालाथ करते हैं, हमेशा खुद से हम ऐसे सवालाथ करते हैं, और ये शेयर के रुकावट तो बहुत है रास्ते में जिन्दगानी के, रुकावट तो बहुत है रास्ते में जिंदेगानी के मगर तेरी दौ़ा है जो करमात करते हैं मा की दौ़ा मगर तेरी दौ़ा है जो करमात करते हैं और याखे शेयर के बुलावा जाने का बाजाए बारिस किस को है मालूँ बुलावा जाने का बाजाए बारिस किस को है मालूँ जो फुरसत के हैला है आओ इसमें बात करते हैं बहुत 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 बात करते हैं चंद शेर और आपके नज़र कर रहा हूँ कि इर्शाद इर्शाद ए आली, चुके ये नौजवानों का मशारह है, दूस हवाले से चंद शेर के, मैंने माना कि कोई खाब है दिवाने का, कुछ सबब तो है नीन में डर जाने का, और ऐसे रोते हुए जीना भी कोई जीना है, आहां ऐसे रोते हुए जीना भी कोई जीना है जिंदगी नाम है हस्ते हुए मर जाने का जिंदगी नाम है हस्ते हुए मर जाने का ऐसे रोते हुए जीना भी कोई जीना है जिंदगी नाम है हस्ते हुए मर जाने का और ये शेर शारी के हावाले से आपकी नजर कर रहा हूं कि क कोई लेला मेरी वहशत तो नहीं है लेकिन नाम देडाला है मजनू मेरे अफसाने का और मुझसे पैमाना छुपाते हो भला क्यों वाइज बेसबब रुख कोई करता नहीं मैखाने का ये आखरी शेर वह उसके बाद में अपनी जगा लूँगा कि अब तसवर में भी परदा किया करते हैं खुब पाया है नया रंग ये शर्माने का शुक्रिया जनब मुझसे बbersदेटा आई отдель的 । मेरा भी नाम शामील है तो सिर्फ दो शेर एक मतला एक शेर मैं आपके सामने पेश करूंगा उसके बाद मैं क्योंकि चार बिलकुल बज़ने ही वाले हैं एक मतला ए हर एक गाम पे धड़का भी बहुत था दुश्मन का दुश्मन का हर एक गाम पे धड़का भी बहुत था और तुझ से जुदा होने का खत्रा भी बहुत था और आखरी शेयर ये सुनने के माना के है इस राह में आप अपनी ही तजलील माना के है इस राह में आप अपनी ही तजलील लेकिन तेरी एक दीद का नशा भी बहुत था माना के है इस राह में आप अपनी ही तजलील लेकिन तेरी एक दीद का नशा भी बहुत था अब आईए हम अपनी फहरिस्त के आखरी शायर जनाबे रंजन निगम साहब से दर्खास करें कि गरीबे शेहर तो फाके से मर गया आरी अमीरे शेहर ने हीरे से खुदकुशी कर ली जिन्दगी की सचाईयों को समाच के मौशरे के हालात को अपनी शायरी में पिरोना और इस तरह पिरोना कि वो आईने की शक्ल इख्तियार कर जाए वो शायरी आपको जनाबे रंजन निगम में आपको देखने को मिलेगी इस्तिक्बाल कीजिए अलाब भूस्तों सुनाब भाई भी युनिवर्सिटी ली बात कर रहे थे मेरी फिटम्बना भी है मेरी मिर्सरी मेरी उस्ताद महतरम हमीद सहाब यहां बेठे वे है तो आप में शायरी आप सुन चुके है मैं कुछ बहुत कम अपने अपने हिस्से के वक्त को भी बहुत कम करते हुए आपको सीधे सीधे मतले पे लेके चलता हूँ उनी मतले सुन लीजी अब किधर से चले थे आप इसे बहुत सारे लोग मुख्तलिफ अलग-अलग इलाकों से आते हिंदुस्तान के यहां पे जामिया में और हो सकता है आप जुड़ें इससे के किधर से चले थे किधर आ गए हम किधर से चले थे किधर आ गए हम उधर का सफर था आगे हम और ये शेर आप लोगों को पसंद आएगा ही कि ये चाहा था हमने निकल जाए बचकर आगा हम ये चाहा था हमने निकल जाए बचकर नजर कर रहा हूं ये चाहा था हमने निकल जाए बचकर महबत को लेकिन नजर आगए हम वह बहुत को लेकिन नजर आगए हम फकीर आपकीरा ना फितरत वारा तबियत भटकते हुए तेरे दरा आ गए हम एक मतलब और एक शेर उसके बाद मुझे लगता है पर आप लोग इतना अच्छे से सुन रहे हैं कोई अभी तक एक भी आदमी बाहर नहीं गया तो मेरा हुसला बढ़ रहा है एक लफज है सहाफी और अ तो बड़े जिम्मेदार ये सहाफी रहें और सहाफी जब कोई असर का नहीं रहा हाँ सहाफी जब कोई असर का नहीं रहा हाँ सहाफी जब कोई असर का नहीं रहा हाँ बहुत हो बहुत हमने बिठाया था उसे सराह पर मगर दिल से उतर गया तो नजर का नहीं बहुत बहु बहुत बहुत शुक्रियाँ नमारा आज का ये यूथ मुशायरा यही पर खत्म होता है शुवरा के आप में को भुशूरत अशार आपने सुने चौनेलिया के चान विसरों से आज का ये मुशायरा यहतिदाम पर पहुचता है कि कुछ पलट कर नहीं कहा मैंने कुछ पलट कर नहीं कहा मैंने ये मुझे मात हो गई है जा मुझे पर कस्रे लगे वो आवाजे इतनी आउपात हो गई है वाजे इसे के साथ हमारा आज का ये यूथ मुशायरा तक होता है हुआ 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 है बाघ बड़邊